तो हलो गाइज एक बाद फिर से नई रेसिपी के साथ आ चुके हैं आप लोगों के कहने पहर मैं पिस्ता बर्फी की रेसिपी जो लेके आ चुका हूँ आप लोगों से मैंने पूछा था पिस्ता बर्फी की रेसिपी के लिए तो काफी लोगों ने पिस्ता बर्फी की रेसि सब्सक्राइबर के वेल आइकन उनके लिए ताकि आप को आने वाली वीडियो से अप्लोड गरते रहें तो आप मेरे चैनल को डेली चेक आउट कर सकते हो तो पिस्ता वर्फी बनाने के लिए सबसे पहले हमें दूद चाहिए तो दूद यहां पर मैं मशीन में इसका जो खोय है वो बनाऊंगा लेकिन आप लोग इसको डारेकली कड़ाई में बना सकते हो तो यहां पर मैंने 15 किलो दूद का यूज किया है 15 किलो दूद मैं चलते हुए मशीन में डाल दिया और उसके बाद यहां पर मैंने 1400 ग्राम यानि की आप इसमें 80 ग्राम एक किलो दूद में 80 हम डाल सकते हो चीनी तो और उसके बाद थोड़ा समय यहां पर हाइड्रो पाउडर डाला है इसको थोड़ा साफ करने के लिए और इलाइची का पाउडर बस यही तीन चीजे आपके इसमें पढ़ेंगे इससे ज्यादा कुछ भी नहीं उसके बाद हम पिस्ता डालेंगे बाद में यह खोया बनने के बाद तुम्हारा दूद है वह बिलकुल उबलने लग चुका है और बिलकुल ऊबल कर ěतिक हो जाएगा ऐसा सेम ٹुळास हो में बनानी है लेकिन हां इसमें हमने चींदाल कूछ आडर कर दिया है तो इसलिए यह बिलकल बरफिन हो जाएगी अगर इसमें हम कुछ ना आड़ करते तो बिलकुल खोए जासा ही रेड़ हो जाता तो हमने सब कुछ आड़ किया हुआ है तो देखिए काफी ज्यादा थिक होना स्टाड हो चुका है अब यह करीब मशीन बहुत फास चलती है इसलिए कम से कम 20 मिनट में ही यह रेड़ी कर देती है एक 15 किलो दूद का तो यहां पर देखिए एक बैच यहां पर रेड़ी हो चुका है और ड़ी मैं दस बैच बना चुका हूं तो यह मैं आप सभी के लोग द कोई जैसा बना सकते हो तो हमने यहां पर सारे निकाल ली है अब उसके बाद सीम टू सेम इसको अच्छे से फैला देना है ताकि ठंडा हो जाए थोड़ा सा और उसके बाद सीधा इसको कड़ाई में डालना है कड़ाई में डालके हम पिस्ता का जो कलर अगरा है वह हम इसम इसमें पिस्ता का जैसा कलर दिखाने के लिए मैं इसमें ग्रीन कलर का यूज कर रहा हूं हलवाई ग्रीन कलर का ही यूज करते हैं और जो असली वाला पिस्ता वर्फी होता है उसमें पिस्ते का जूस डाला जाता है तो यहां पर हर जगा पर हलवाई कलर ही यूज करते हैं पिस्ता जो है वो उपर से डाल देते हैं तो मिसमें पिस्ता ओपर से डालेंगे अब इसको कलर इसमें डाल दिया है तो यह बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा थोड़ा-थोड़ा आप color कम जादा आपने हिसाब से डाल सकते हैं जितना भी आप डालना चाहें उस हिसाब से आप इसको डाल सकते हैं तो अब इसको थोड़ा सा भुना है अगर आप चाहते हो कि जल्दी बर्फी हमारी ready हो जाए कि जल्दी अगर हमें 2-3 घंटे में ही ready हो जाए तो आप इसको इतना थिक कर लें ने तो मशीन से जब मैंने निकाला था उतना थिक अगर आप रखोगे तो 24 घंटे लग जाएंगे उसको बर्फी जैसा piece बनने में बर्फी जैसा जमने में उसको और इतना थिक जैसे अभी दिखाए दिराए इतना थिक अगर आप कर लोगे तो ये दो घंटे में ही बर्फी आपकी ready हो जाएगे दो से तीन घंटे में बर्फी ready हो जाएगे देखिए इतना थिक आपको करना है अगर आप दो तिन घंटे में इसको ready करना चाते हो अब इसको हम निकाल लेते हैं एक ट्रे में जिसमें प्रक्रेल विपा जिमने निकल जाये तो टे लगाके मैंने इसमें निकल लिया है विशको अच्छे से 4 तरफ पैला देते हैं ताकि रहनारी तो आप व्यंतली हो जए और और इसको दो-तिन घंटे के लिए छोड़ देंगे तो इसको पहले तो यह अभी गरम है इसलिए मैं इसको चाको से यूज़ कर रहा हूँ अब इसको शाइनिंग के लिए उपर मैं हास से बिल्कुल शाइनिंग इसके ऊपर लेकर आओंगा तो देखिए बिल्कुल यह रेडी तो इसके ऊपर पिस्ता डाल देते हैं तो अभी सॉफ्ट है, यह तो में 2-3 do तो अब 2-3 घंटे बाद दिखाते हुं यह देखिए 2-3 घंटे के बाद यह बिल्कुल जम चुकी है बरफी और बिल्कुल काटने के लिए रैडी है तो यह पहले वाली बरफी है यह जो तीन-चार दिन पहले बनाई थी तो इसका थोड़ा सा पुरानी होने के वज़ा से कलर तर फेड हो गया है और यह फ्रेश है जो हमने आज बनाई है तो अब इसको पीसेज में कट कर लेते हैं बहुत ही बड़ी है स्ट्रॉंग बर्फी जमी है मतलब बहुत ज्यादा टाइट निये हमने जल्दी और देना था इस चीज का इसलिए हमने बहुत जल्दी जमाने की को देख रही है और बहुत ही क्लीन देख रही है मतलब इसमें कुछ कटे फटे कुछ सबसा नहीं आ रहा है क्रैकिंग सोगरा नहीं आ रही कुछ लोगों के जो बर्फे होते हैं चीन ही ज्यादा डालने की वज़ह से उसके उपर पापड़ी जम जाती है तो यहां पे देखि की कमेंट में जरूर बोताइए और अभी तक हमने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान आउन कर लेजे ताकि आपको आने वाली वीडियोस को ने उट्रिकेशन्स मिलती रहे और मेरो जासे नहीं हड़ाइस टाल वीडियोस आप सभी के लिए अपलोड करता हूं करता हूं आपको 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 कर लेजे को आपको आपको झाल झाल